ह्यूमंस monkeys से इवॉल्व हुए हैं तो आज भी monkeys क्यों हैं? ये मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू हुई इस फोटो से, जो बताता है कि evolution एक लीनियर प्रोसेस है, लेकिन ऐसा नहीं है। evolution को आप एक फैमिली ट्री के ब्रांचेस की जैसे देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक monkeys का ग्रुप है जिनका एक कॉमन एंसेस्टर है, फिर अर्थक्वेक की वजह से एक रिफ्ट वैली बन जाता है जिससे वो monkeys का पॉपुलेशन दो ग्रुप में बढ़ जाता है। अब दोनों ग्रुप की इन्वायरमेंट अलग-अलग है। बहुत सालों के बाद वो monkeys अपने अपने इन्वायरमेंट को अडेप्ट कर लेते हैं और उनमें कुछ जेनेटिक म्यूटेशंस हो जाती है और उन दोनों के जीन्स इतने अलग-अलग हो जाते हैं कि अब कॉमन एंसेस्टर होते हुए भी दोनों monkeys के ग्रुप की दो अलग प्रजाति हो जाती है। वैसे ही एक कॉमन एंसेस्टर होते हुए भी चिंपैंजीज और ह्यूमंस 60 से 70 लाख साल पहले दो अलग एवोल्यूशनरी पाथ पर निकल गए थे। evolution का कोई गोल नहीं है कि उससे ह्यूमंस की तरह इंटेलिजेंट जीव ही तैयार हो। हम ये नहीं कह सकते कि ह्यूमंस चिंपैंजीज या किसी और जीव से ज़्यादा इवॉल्व हुए हैं।